नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Searchadda24 में। दोस्तों, साउथ सेंट्रल रेलवे की तरफ से एक इंपॉर्टेंट अपडेट जारी हुई है। ये दोस्तों आई हुई है सिकंदराबाद की तरफ से। और अगर अपडेट की बात करें तो ये दोस्तों अपडेट जो है 25 तारीख को आया था। और ये दोस्तों अपडेट बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है, खासकर जो सी सी ए कैटेगरी वाले जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये, क्योंकि उन्हीं की ही बात हुई है इसके अंदर। और इस बार पता नहीं सी सी ए कैटेगरी वालों का बैड लक चल रहा है कि क्या चल रहा है, इनका बहुत ही ज़्यादा अपडेट पे अपडेट आ रहे हैं। और काफ़ी बच्चों को डीवी के टाइम भी हटाया गया और डीवी और मेडिकल कराने के बाद भी उनको पेंडिंग में डाल दिया जा रहा है। तो इनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट है ये, क्योंकि ये अपडेट जो है खासकर सी सी ए कैटेगरी वाले स्टूडेंट्स के लिए ही आया हुआ है। ठीक है, यहाँ पर अगर आप नोटिस में देखेंगे तो यहाँ पर साफ ऊपर लिखा गया है the for candidates kept pending in first phase DV. C A number दिया गया है, यहाँ पर group d का नोटिफिकेशन नंबर दिया गया है, कितने लेवल का ये पोस्ट था, ये सब दिया गया है। यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर बोला गया है कैंडिडेट केप्ट पेंडिंग। कुछ कैंडिडेट्स को क्या हुआ है सिकंदराबाद जोन के अंदर, वहाँ पर उनको पेंडिंग में डाल दिया गया है। ठीक है, आगे बात करते हैं क्यों पेंडिंग में डाला गया है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर बताया गया है कि railway recruitment cell Secunderabad has conducted document verification first phase. तो सिकंदराबाद ने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का फर्स्ट फेज स्टार्ट किया था, फॉलोड बाय मेडिकल एग्जामिनेशन। और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने के बाद ही मेडिकल एग्जामिनेशन भी कराया था, जो कि कराया था आपका 7 फरवरी से लेकर 13 फरवरी तक। और इसमें इस टाइम पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ था और 400 C C A candidates are kept pending. और इसमें से जो 400 बच्चे हैं जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ है सी सी ए कैटेगरी वाले स्टूडेंट्स का, उसके अंदर से 400 बच्चे ऐसे हैं जिनको पेंडिंग में डाल दिया गया है। आगे बात, बात करते हैं क्यों पेंडिंग में डाला गया था। Details of candidates with the reason for a pending enclosed as annexure 1। तो और यहाँ पर बोला गया है कि जो बच्चे पेंडिंग में डाले गए हैं उनको क्यों डाला गया है, उनका डिटेल्स जो है वो नीचे दिया गया है, पीडीएफ के अंदर ही मिल जाएगा आपको, इस नोटिस के अंदर ही मिल जाएगा। ठीक है, इस नोटिस को मैं क्या करूँगा, Telegram वाले ग्रुप में डाल दूँगा, वहाँ से भी आप लोग इस नोटिस को डाउनलोड कर लीजिएगा और अपना अपना नाम जरूर चेक कर लीजिएगा, क्या पता आपका नाम तो नहीं है कहीं। ठीक है, तो एक बार ज़रूर चेक कर लीजिएगा। आगे बात करते हैं आखिर पेंडिंग डाला क्यों गया है, सारी डिटेल में बात करेंगे, तो वीडियो के साथ बने रहिएगा। नीचे देखते हैं क्या लिखा गया, the candidates from serial number 1 to 368 are advised to produce the proof of date of C C A N C V T exam appeared. तो यहाँ पर दोस्तों बात हुई है कि आपसे प्रूफ मांगा गया है, किस चीज़ का प्रूफ मांगा गया, जो सी सी ए कैटेगरी का जो एग्ज़ाम होता है जिसे हम लोग बोलते हैं AITT exam. ठीक है, और ये बैच में होता है, जैसे कि 108 बैच होता है, 109 बैच का होता है, 110 बैच, मतलब इस तरह से बैच चलते ही जाते हैं और अभी तक चल ही जा रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पर बोला गया है कि जो आपने एन सी वी टी का एग्ज़ाम दिया था उसका आपको प्रूफ देना है कि आपने एग्ज़ाम कब दिया था। ठीक है, अब प्रूफ क्यों मांगा गया है, तो प्रूफ इसलिए मांगा गया कि जैसे कि आपको पता है कि group d के अंदर बोला गया था कि 12/4/2019 से पहले आपकी ट्रेनिंग पूरी हो जानी चाहिए थी, आपका एग्ज़ाम पूरा हो जाना चाहिए था, आपका रिजल्ट पूरा आ जाना चाहिए था। तो यहाँ पर उन्होंने यही बोला है कि आप लोग मुझे प्रूफ दीजिए कि आपका एग्ज़ाम जो है बारह चार दो हज़ार उन्नीस से पहले हो चुका है, आपका रिजल्ट जो है बारह चार दो हज़ार उन्नीस से पहले आ चुका है, ठीक है। उन्होंने ये बोला है, इसीलिए मांगा गया है क्योंकि यहाँ पर काफ़ी जो बच्चे हैं उन्होंने अपना जो डिटेल है वो गलत भर दिया था। ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि काफ़ी जो बच्चे हैं 109 बैच के हैं और 109 बैच का जो हुआ क्या था, इन बच्चों का एग्ज़ाम जो है वो मई में कंडक्ट कराया गया था और कई बच्चों का 109 बैच के बच्चों का जो है एग्ज़ाम अप्रैल से पहले भी हो गया था। यहाँ पर इसी वजह से इनको बोला गया है कि दोबारा से आप लोग हमें प्रूफ दीजिए, अगर आप प्रूफ नहीं दे पाते हैं तो आपका जो कैंडिडेचर है वो रद्द कर दिया जाएगा, ठीक है। मेन कारण यही है कि जो इशू है ये बारह चार दो हज़ार उन्नीस वाला ही इशू है, इसी के वजह से ही ये सब देखने को मिल रहा है, ठीक है। इसीलिए प्रूफ मांगा गया है कि आप लोग प्रूफ कीजिए कि बारह चार दो हज़ार उन्नीस से पहले आपका एग्जाम कंडक्ट हो चुका था और आपका रिजल्ट आ चुका था, ठीक है। आगे बात करते हैं, देखते हैं आगे क्या दिया गया है। The date should be before closing date of online application बारह चार दो हज़ार उन्नीस। जैसे कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पर प्रूफ मांगा गया है कि डेट ऑफ एग्जामिनेशन का आपका कब था, आप कब एग्जाम में अपेयर हुए थे उसका प्रूफ दीजिए और उसमें साफ प्रूफ में लिखा होना चाहिए कि बारह चार दो हज़ार उन्नीस से पहले आपने अपना एग्ज़ाम दिया है एनसीवीटी का, ठीक है, यानी एनएसए का एग्ज़ाम दिया है, यानी नेशनल एक्ट अप्रेंटिस का एग्ज़ाम आप लोगों ने बारह चार दो हज़ार उन्नीस से पहले दे दिया है। आगे देखिए क्या दिया गया, the remaining candidates are given a chance to produce the required document mention against each on, ठीक है। उन्होंने बोला है कि अपने प्रूफ के साथ आप सभी चार चार यानी चार अप्रैल दो हज़ार तेईस को रेलवे जूनियर कॉलेज, ठीक है, यहाँ पर सिकंदराबाद में आप लोग दस बजे जाके मिल सकते हैं, ठीक है। ये आपको लास्ट चांस दिया जाएगा विदाउट फेल, यानी अगर आप इस बार अगर अपना डॉक्यूमेंट सबमिट नहीं कर पाते हैं तो आप और आपका जो कैंडिडेचर है हमेशा के लिए रद्द कर दिया जाएगा, ठीक है। तो मिस मत कीजिएगा, अगर आप डॉक्यूमेंट आपके पास है, प्रूफ है, तो आप लोग लेकर जाइए, ठीक है। प्रूफ के लिए आप लोग क्या कर सकते हैं, जो आपका एनसीवीटी का एग्ज़ाम हुआ था उसका जो एडमिट कार्ड आया था वो एडमिट कार्ड आप लोग ज़रूर लेकर चले जाइए, ठीक है। अगर आपने बारह चार हज़ार उन्नीस से पहले एग्ज़ाम दिया है और उसका एडमिट कार्ड अगर आपने अपने पास रखा हुआ है तो आप लोग ज़रूर उसे लेकर जाइएगा, ठीक है। आगे बात करते हैं, देखिए क्या दिया गया है। In this connection an email to their register email IDs will be sent. उन्होंने बोला है कि इस मैटर में हमने सभी को मेल कर दिया, जो बच्चे भी पेंडिंग में डाला गया उन सभी को मेल कर दिया गया। If candidate fails to produce the required documents on mention against each on four four two thousand twenty three, तो उन्होंने बोला कि अगर आप अगर आप चार अप्रैल दो हज़ार तेईस को अपना डॉक्यूमेंट सबमिट नहीं कर पाते हैं तो आपका जो कैंडिडेचर है हमेशा के लिए दोस्तों यहाँ पर देखिए बोला गया है कि आपका रिजेक्ट कर दिया जाएगा और उसके बाद आपको कभी भी नहीं बुलाया जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों आपका जो एनएसए का एग्ज़ाम हुआ था नेशनल एक्ट अप्रेंटिस का, उसका एडमिट कार्ड ज़रूर एक बार ढूंढिए, अगर मिल जाता तो मे बी आप लोग पॉसिबल है तो कि आप लोग बच जाएंगे। अगर उसके अंदर बारह चार दो हज़ार उन्नीस से पहले लिखा है डेट, एडमिट कार्ड आपका आ चुका और आपने एग्ज़ाम दे दिया है, भले आपका रिजल्ट नहीं आया हो तो भी आप लोग एलिजिबल हो, आप लोग अपना देकर जाइएगा। बट हाँ, कंडीशन यही है कि बारह चार दो हज़ार उन्नीस से पहले आपका एग्ज़ाम जो है कंडक्ट हो जाना चाहिए था, ठीक है।
आगे बात करते हैं, आगे क्या दिया गया नोटिस के अंदर। तो नोटिस के अंदर आपको यहाँ पर डेटा मिल जाएगा, ये सीरियल नंबर मिल जाएगा, यहाँ पर रोल नंबर मिल जाएगा, यहाँ पर आपका नाम मिल जाएगा, ठीक है, जिन बच्चों को Pending में डाला गया। और यहाँ पर देखिए क्या रीज़न दिया गया, रीज़न फॉर Pending. तो अगर आप रीज़न देखेंगे तो यहीं पर वही रीज़न दिया गया, पैरा नंबर दिया गया, fail to submit the date of appeared CC exam. तो यहाँ पर उन्होंने बोला है कि आप अपेयर कब हुए थे एग्ज़ाम के अंदर, उसका सर्टिफिकेट आप लोग सबमिट नहीं कर पाए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पे, और आप लोग अपना प्रूफ नहीं कर, जो आपका एग्ज़ाम है वो बारह चार हज़ार उन्नीस से पहले एग्ज़ाम नहीं हुआ, ये आप लोग प्रूफ नहीं कर पाए। अगर आप लोग प्रूफ कर दे तो आपको यहाँ पर नाम नहीं आता, आपको Pending में नहीं डाला जाता। तो जो डेट बताई गई है चार चार दो हज़ार तेईस, इस डेट को इसका प्रूफ लेकर जाइएगा आप लोग, ठीक है, तो आप लोग सेफ हो जाएंगे और आपका जो कैंडिडेचर है वो रद्द नहीं किया जाएगा। तो आप लोग अपना प्रूफ ज़रूर लेके जाइएगा। यहाँ पर खासकर 109 बैच वाले जो बच्चे हैं उन्हीं की ही बात हो रही है, क्योंकि उन्हीं के साथ ही ये प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है। आगे बात करते हैं, यहाँ पर और भी कुछ इंपॉर्टेंट बातें दी गई हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैंने जब ये इशू चल रहा था उसी टाइम पे मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर ये चीज़ भी होने वाली है। ये कौन सी चीज़ थी, ये वाली। देखिए यहाँ पर क्या लिखा गया है, इन बच्चों का क्या है इशू है, CCA not done in railway. मैंने उस टाइम पहले ही बोला था कि देखिए आपने कहीं से भी अप्रेंटिसशिप किया हो, यहाँ पर एलिजिबल नहीं हो। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ अगर आपने रेलवे से अप्रेंटिस किया है, ठीक है, रेलवे से अगर अप्रेंटिस किया है तो भी आप एलिजिबल हो, नहीं तो एलिजिबल नहीं हो। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ रेलवे से एस्टेब्लिशमेंट होना चाहिए आपका। जो आपने अप्रेंटिसशिप किया है, आपने रेलवे के किसी भी डिपार्टमेंट से किया है, तभी जाके आप सीसीए कैटेगरी के अंदर बिलोंग करते हैं। रेलवे के अंदर आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं और आपको छूट मिलता है, बेनिफिट मिलता है। अगर आपने किसी और ऑर्गेनाइजेशन किया, प्राइवेट से किया है या फिर ओएनजीसी से किया है या फिर इंडियन ऑयल से किया है, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, आपका जो छूट है वो नहीं मिलेगा सीसीए के अंदर, ठीक है। रेलवे के अंदर आपको छूट नहीं मिलेगा। रेलवे कहता है कि रेलवे से अगर आप अप्रेंटिस करते हैं तभी आपको फ़ायदा मिलता है, वरना आपको फ़ायदा नहीं मिलता है, ठीक है। जो गलती है काफ़ी लोगों ने किया है, आप लोग देख सकते हो, और इसके अंदर सब डेटा दिखाया है कि उन्होंने कि क्यों हमने निकाला है। देखिए उन्होंने साफ बोला है कि CCA not done in railway. काफ़ी बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने क्या किया, रेलवे से अप्रेंटिस तो नहीं किया उन्होंने, बट अपना डॉक्यूमेंट सबमिट कर दिया कि हमने भैया रेलवे से अप्रेंटिस किया है। बट रेलवे तो भैया रेलवे है, उस डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पर उसे पता चल जाता है, क्योंकि जो रेलवे से अप्रेंटिस जो बच्चे करते हैं ना, उनका सारा डेटा जो है रेलवे के पास ऑलरेडी पहले से ही है, ठीक है, ठीक है, उनके पास रेलवे के पास पहले से ही डेटा है। जब रेलवे अप्रेंटिस करते हैं उस, उस टाइम पे भी डीवी होता है, ठीक है, उन टाइम पे भी उन सभी का डॉक्यूमेंट जमा किया जाता है। जैसे group d में अभी हो रहा है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो रहा है, ठीक है, मेडिकल हो रहा है, उस टाइम पे भी होता था। जब रेलवे अप्रेंटिस लोग करने जाते हैं उस टाइम पे भी डीवी भी होता है और मेडिकल भी होता है, ठीक है, तो सब कुछ होता है, ठीक है। तो ये गलतफहमी में मत रहिएगा कि आपने कहीं से भी अप्रेंटिस किया और रेलवे में फॉर्म फिलअप कर देंगे तो आपको भी छूट मिल जाएगा, तो ऐसा नहीं है, ठीक है। आगे बात करते हैं, आगे क्या दिया गया है। कुछ ऐसे बच्चे भी हैं जिनको Pending में डाला गया क्योंकि उनके पास ओबीसी का सर्टिफिकेट नहीं था, ठीक है, और ओबीसी का सर्टिफिकेट जो है उन्होंने उस टाइम पे सबमिट नहीं किया गया और उनको ऐसे ट्रीट कर लिया गया जैसे कि वो यूआर के बच्चे हैं, ठीक है। क्योंकि अगर ओबीसी का सर्टिफिकेट अगर आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में अगर सबमिट नहीं करते हैं तो आपको ट्रीट कर लिया जाता है यूआर के फॉर्म में। बट यहाँ पर एक कंडीशन है, जैसे कि आपको सभी पता है कि तीस नंबर पास होता है ओबीसी के लिए और यूआर के लिए फोर्टी पास होता है, ठीक है। अगर किसी बच्चे के ओबीसी के अंदर मान लो कि सिक्सटी एट नंबर आते हैं, ठीक है, तो ये तो अगर ओबीसी में अगर सर्टिफिकेट सबमिट नहीं करता तो यूआर में आता है तो यूआर में तभी भी पास हो जाएगा। बट उन बच्चों उन बच्चों को बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी जिन बच्चों का तीस नंबर से मान के चलिए दो या तीन ही नंबर ज़्यादा था, यानी मान के थर्टी थ्री नंबर था और ओबीसी में पास थे, बट उन्होंने डीवी के टाइम पे ओबीसी का सर्टिफिकेट सबमिट नहीं किया, जिसकी वजह से इनको यूआर में डाल दिया गया। तो क्या ये पास होंगे? तो नहीं, बिल्कुल ये पास नहीं होंगे, ठीक है, ये पास नहीं हो सकते हैं, बट इनको यूआर में डाल दिया गया है। अगर ये बच्चे दोबारा से अपना साबित कर देते हैं कि ओबीसी से बिलोंग करते हैं और ओबीसी का सर्टिफिकेट जमा कर देते हैं, तो मे बी इनका जो कैंडिडेचर है वो कैंसिल नहीं किया जाएगा और इनको दोबारा से ओबीसी के अंदर ही ट्रीट कर लिया जाएगा, ठीक है। तो ये कंडीशन है, देख लीजिए। तो कुछ ऐसे बच्चे भी हैं जो ओबीसी के वजह से भी उनको पेंडिंग में डाला गया है, ठीक है। तो ये सारा जो डेटा है दोस्तों, ये सारा का सारा डेटा सीसीए कैटेगरी वाले स्टूडेंट्स का ही है, ठीक है। यहाँ पर सीसीए कैटेगरी वालों का पता नहीं बैड लक चल रहा है क्या चल रहा है, ठीक है, तो ये हम नहीं बता सकते क्योंकि सीसीए कैटेगरी वालों के साथ बहुत ज़्यादा इशू क्रिएट हुए हैं इस बार, और ख़ासकर 109 जो बैच के जो बच्चे हैं उनके साथ तो बहुत ही ज़्यादा ये इशू चल रहा है, ठीक है। और मैं आपको बता दूं सीसीए कैटेगरी वालों का जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो हुआ है और मेडिकल जो हुआ है उसके अंदर बहुत ही बारीकी से चेक किया जा रहा है और एक एक चीज़ को चेक किया जा रहा है। सीसीए कैटेगरी वालों के साथ ऐसा क्यों हो रहा है ये पता नहीं, और सीसीए कैटेगरी का तो मेरे हिसाब से बैड लक चल रहा है अगर देखा जाए तो। फिलहाल जो नोटिस के अंदर था दोस्तों सब कुछ मैंने डिस्कस कर लिया, एक एक पॉइंट मैंने कवर किया इस नोटिस के अंदर। और अगर इस नोटिस से रिलेटेड अगर आपको कोई डाउट होता तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। फिलहाल इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।